वेलकम टु लग अकेडमी देखो अब हम अपना नेक्स टॉपिक जो हम देखे हैं स्टीरियोग्राफिक प्रोजेक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इंफेट इतना इंपॉर्टेंट है कि आज तक अभी किसी एक्जाम में नहीं आया ठीक है देखो पॉइंट क्या गांट है कि क्यूं की आया एक्जाम में क्यूंकि हर बुख किसंके बारे में कुछलाग बोल रही होती है ठीक है कहीं कुछ मिल जागा आपको कहीं कुछ मिल क्यसे जागा इसे अवे भी बात करने वाले इस स्थेयर की वो लोग बात करते हैं एक plane में, तो कुछ books कह रही होंगी, कि भाई देखो अगर मैं ऐसे ही बना भी दूँ कि जैसे मालो, कोई plane की मैं अगर बात करूँ, तो इस plane के उपर अगर कोई sphere रखा हुआ हो, या इस plane के half में, मतला half नीचे, half इदर, अगर ऐसे कोई plane रखा हुआ हो, तो equations बदल जाएंगी समझ रहरो, इधर से जो equations आएंगी, वो अलग होँगी, और इधर से जो equations आएंगी, वो अलग हो सकती है, unit circle लेना होता है, unit circle अगर लिया जाएगा, तो equations रलागाएंगी, और unit circle नहीं लिया जाएगा, तो equations रलाएंगी, तो इसलिए, उस confusions को avoid करने के लिए, इसका question तो शै कि बेसिकली मैं कुछ नहीं करता हूं कि मैं देखता हूं तेखो हम इंफिनिटी के बिहेवियर वगएरा को तो पढ़ेंगे बाद में ही जैसे आपको यह चीज तो पता है क्या कि कॉम्प्लेक्स में ना इंफिनिटी का गेम भी अलग है रियल में क्या था जीरो था एसेम चल रहे थे इधर इधर साथ चलते चलते जा रहे थे किसी ने कहा दिया भाई आगे तो इंफिनिटी पड़ेगा इधर चलते जा रहे थे इधर माइनस इंफिनिटी का बता दिया ठीक है दो ही इंफिनिटी थी हमारे पास ज्यादा डिस्ट तो बेसिकली इन सब इंफिनिटी के चिक-चिक-जिक-जिक को खतम करने के लिए हमने इन सब को एक ही इंफिनिटी मान लिया अभी ज़्यादा सब में हम इसको तब और ज्यादा अच्छे से पढ़ते हैं ठीक है तो अब देखो क्या था अब इसी चीज को अवर्ड करने के लिए अब आप इस चीज को ऐसे समझ सकते हैं जैसे प्लेन है ना ठीक है जैसे यह तो मेरा जैसे बैग आप बैग टाइप मान के चल लो मिर पास नहीं है बैग ठीक है आप जैसे चादर टाइप ले लो जैसे जो भी है आप इस कोने से जैसे यह थी मैंने इस कोने से यहां एक पॉइंट पॉइंट कुछ नहीं था बस यहां पे मेरे को पूरी-पूरी चादर पकड प्रीज थी चारों क्या मतलब इधर वाली भी तो इधर ही आ गई ना सब इधर आ गया जैसे आप ऐसे देख सकते जैसे एक यह चादर थी इसमें गेहूं रखे हुए थे कुछ भी कुछ भी रखा हुआ था तो वह मैंने पूरी की पूरी पैक अप कर ली ठीक है और मैंने इस इस पॉइंट को अब एक इंफिनिटी बोल रहा हूँ ठीक है तो बेसिकली मेरी आग क्या रहते है अगर आप देखू चादर अगर मैं लंबी कर दो तो बेसिकली कितनी सारी इंफिनिटी हो गई तो मैंने यही काम यहां किया है ठीक है जैसे मैंने इस इंफिनिटी को असान हो जाती है बात और मैं इसको एक स्फेर की तरह ट्रीट करने लगता हूं समझ रहे हो ठीक है अब बेसिकली देखो होता क्या इसमें कुछ नहीं होता एक यह एक यह एक्सिस और तीसरा इधर जो एक्सिस अभी दिखाए गया तो उसे मैं भी यहां पर माल लेता हूं ठीक है अप देखो क्या है कि मैं माल लेता हूं यहां पर एक स्फेρ ऐसी रखा हूआ है अब इस्टिर्यग्राफिक प्रोजेक्शिन का मतलब क्या है यह कहती है कोई भी पॉ roads जो मेरे प्लेन में होगा ने उसको मैं प्रोजेक्ट किया जा सकता हूं इसको मैं यही लाइन ऐसे ठीक है तो बेसिकली यह जो लाइन थी न मेरी यह वाला जो पॉइंट है यह वाला पॉइंट है यह वाला पॉइंट यह यहां आ गया और यही वाला पॉइंट बेसिकली यहां आ गया समझ रहें दिखाने के लिए अब इसे समझने इतना आसान नहीं होता इ अब देखो, है क्या, बेसिकली आप ऐसे ले सकते हो, अभी अगर देखना हो, तो ठीक है, देखो, जैसे हम ऐसे कर सकते हैं, कि मैं इसको एक माल लेता हूँ, आप इसे माल लो, यह ऐसे, ठीक है, यह प्लेन है, ठीक है न, जैसे यह, यह मेरा क्या निकला हुआ है, ठीक है, अब देखो, मैं अब क्या करता हूँ, मैंने सारे के सारे पॉइंट्स न, मेरे एक स्पेर पे आ जाएं, यह काम कर रहा है, स्टेरियोगर्फिक प्रोजेक्शन, तो बेसे कली न, अब आप इसे, इसको, ठीक है, मैं बास्केट बॉल लाने की सोच रहा था पहले, लेकिन फिर वो खरीद नहीं पड़ती, और फिर खरीद ली जाती तो फिर खेलना भी पड़ता उस बास्केट बॉल से, अब इस उमर में आप तो समझी सकते हो न, खेलना को दो न, ठीक है, तो यह ठीक है, पढ़ पढ़ा के से खालेंगे, काट के, तर बूज, ठीक है, देखो, अब आप इसको न, ऐसे माल लो यह, ठीक है यह माल लो, ऐसे, यह वाला पॉइंट, ऐसे माल लो आप इस स्फेर को, आपके सारे पॉइंट्स न, बेसिकली यहाँ, मतलब, वो जो मैंने सारी सारी इंफिनिटी थी न, मैंने इधर से उखाड के, इधर उधर पकड़ के, यह एक इधर यह वाला पॉइंट न, माल लिए Z axis इधर ठीक है और जो सारी के सारी मेरी infinities वगरे थी वो मैंने यहां से उठाकर समझ रहे हो यहां से उठाकर यहां से उठाकर यह वाली सारी infinity मैंने यहां से चाबुक से पकड़ लिया इस point को मैं बोल रहा हूँ North Pole ठीक है इस वाले point को मैं क्या बोल रहा हूँ जी मेरा North Pole बोल रहा हूँ ठीक है अच्छा अब देखो है क्या माल लो कि कोई point था मैं कोई line वगरा अगर लूँ जैसे मैंने बनाने की कोशिश की थी अब पता यहां थरकते करनी पड़ती हैं कई बार ठीक है देखो अब जैसे आप यह माल लो यह था ना ऐसे था अब मेरे को क्या करना था मेरे को यह वाला point देखना था यह point इस point को मैं अगर बात करूँ इस point की मैं बात कर रहा हूँ यह वाला point यह वाला point ठीक है मार करने काम करना बंद कर दिया अब आप समझते हैं न जैसे आब आपको समझना है ठीक है basically जो यह point जो यहां से मैं इसे दिखाने के कोशिश कर रहा हूँ यह point मेरा अगर मैं यहां से एक line बनाता तो इस plane में यहां मिलता ठीक है कहा जाता जी यह वाला अब यार एक और हाथ चाहिए मुझे ठीक है अब ये वाला जो point है ये जो यहाँ एक point है ये ये वाला point मेरा इधर से निकल रहा है यहाँ और ये इस plane को इधर ऐसे intersect कर रहा है ठीक है ये भी मार कर बंद हो गया यार सब साथ छोड़ रहे हैं दीरे दीरे ठीक है चल जा भाई प्लीज चल जा प्लीज प्लीज फ्लीज ठीक है होगे खराब ठीक है अब देखो धीरे दीरे अब हम तर्बूज भी खराब कर देंगे देखो ये क्या था मेरे पास ये वाला एक point था ठीक है ये एक point मेरा ऐसे line और यह यहाँ पर ये भी a point आ गया ठीक है मैं फिर कोशिश क्या कि मैंने ये वाला जो point है न जो ये वाला point है इस फिएर पर यह मेरा कहीं न कहीं यहां है इसे मैं कैसे वह समझ सकता हूं बोल सकता हूं न हमाँ इसे x होगा कुछ two Two मानलो यहां पर और y होगा 1 तो two plus Iota ठीक है तो मेरा जो Z है, जो ये point है Z मेरे 2 प्लस आयोटा, वो ये वाला point है, basically मैं ऐसे सारे points को इस sphere पर दिखा सकता हूँ, और ठीक वैसे इस sphere को, ये वाला point, मतलब ये वाला point है, ऐसे ये जो है इधर ये जो इस sphere में, अब आपको ऐसे कैसे दिखा हूँ मैं, ये चीज और दूर जाओंगा, मैं यहाँ आएगा कहीं, ठीक है और दूर मैं जाओंगा, यहाँ आएगा, तो basically जो और दूर होगा जो infinity पर जो कहीं point होगा जैसे माल लो, अब आप देखो कि आपके सारे points, ये वाले points यहाँ आगए, ये वाले पोल वाला, ठीक है, ये जो नौर्थ पोल वाला जो point है ना मेरा ये, अब आप देखो अगर इसे यहाँ भी एक line बन ड्रॉ करनी पड़ेगी ऐसे, अब आप इसको देखो ध्यान से, तो ये वाली जो line है ये line कहां जा रही है, parallel parallel निकल रही है, मतला obviously, कहां मिलेगी basically, infinity पर, ठीक है, इसलिए बोलते है न, parallel line never meets, but actually meets at समझ रहो, तो basically, ये जो line है न, ये जो line है मेरी, ये जो point है, इस point की भी projection होगी कहां होगी, infinity पर होगी तो इसलिए, ना सिर्फ इस plane में पूरे के पूरे c आया, ना सिर्फ इस plane ठीक है, और ये जो infinity obvious list में सारी, सारी infinities है, तो बोल देते हैं कुछ लोग की एक ही infinity है, ठीक है, यही, तो अब इस plane को extended complex plane के नाम से भी दुनिया बला रही है, बलाते रहने था दुनिया को, ठीक है, ठीक है, तो बस बात सिर्फ इतनी से है, कि इस इस sphere का रख जा भाई, ठीक है, इस sphere का भाई, इस sphere का हर point मैं यहां दिखा सकता हूं, project कर सकता हूं और ठीक वैसे ही, हर point मतलब जो भी मेरा जो भी मेरा point इधर है, मैं उसको sphere पर project कर सकता हूं, ठीक है one one correspondence basically दिखाई जा सकती है, बस इतनी सी बात है stereographic projection में, और तो कुछ important है नहीं, मतलब क्योंकि exam में नहीं आएगा तो क्या ही है, लेकिन आप देख सकते हो, derivation वगरा, as usual, हमने छोड़ देनी है, ठीक है, देखो the point, t बहुत important है, इसमें, the point z is equal to x plus i to y corresponds to the point this, ये point होंगे, मतलब basically, कोई भी z आ point उठालो, ठीक है, ये complex number z होगा, तो sphere में वो कौन सा point बनेगा, वो ये वाला point बनेगा 2x upon x square plus y square plus 1 2y upon x square plus y square plus 1 x square plus y square minus 1 upon x square plus y square plus 1 upon x square plus y square plus 1, ये वाला point plane sphere में आ जाएगा, अगर x, y, अगर ये point है मेरा z, ये मेरा plane में है, ठीक है, होगा कभ ये, जब x square plus y square plus z square equal to 1 होगा, ये चीज़ भी important होगी कि unit circle, अगर unit circle ना होता तो, तो भी कोई ऐसी कोई वाहियात बात तो कुछ और नहीं जानी थी, बस हमें फिर उसी हिसाब से coordinate define करने थे, actually जब हम derivation करते हैं तो इसी के हिसाब से चलते हैं हम, जो भी हमारा वो होगा 11001 कोछ इस हिसाब से ठीक है तो derivation तो हमने करनी नहीं ठीक है तो ये चीज clear है, अब अगर मानलो कोई sphere का point हो फिर उससे आप complex number निकालो तब any point this मानलो अब exile 1, exile 2, exile 3 on the sphere, ठीक है corresponds to the complex number this exile 1 plus Iota exile 2 upon 1 minus exile 3, ठीक है तो इससे complex number आ जाएगा, लेकिन हमने निकालने तो ही नहीं, तो याद भी नहीं करने नहीं तो देखना भी नहीं है, ठीक है, जो काम की चीज थी यही थी कि मैं किसी भी plane के point को मैं अपने sphere पर दिखा सकता हूं basically, और किसी भी sphere के point को मैं plane पर दिखा सकता हूं लेकिन जो मेरा north pole हो गया जो मेरी सारी की सारी मैंने back बनाया और जो मेरे पास infinity आ गया, मैंने सारी की सारी यहां से मैंने पकड़ा यह सब को पकड़ा, तो मेरे यह point आ गया, जैसे मैंने back का वह point था, तो यह जो है यह मेरा north pole, यह मेरा north pole infinity पर जाकर मिलता है, बस तो मैं बोल देता हूं कि यह points है basically, मैं उन्हें plane में दिखा सकता हूं, इस तर्बूजे पर दिखा सकता हूं, और जो इसमें तो नहीं होते हैं, खरबूजे में होते हैं ठीक है, जितने भी इस तर्बूजे में points होंगे, मैं उसे plane में दिखा सकता हूं, लेकिन एक point के साथ दिक्कत हुई थी, मेरा north pole ठीक है, मेरा north pole, और boundary किसे बोलते है, mod z equal to 1, जो circle की जो boundary यह इसको बोल देते हैं equator, ठीक है तो देखो, बस north pole में दिक्कत हुई थी, तो north pole को मैं कहा represent कर रहा था, इस sphere की north pole को वो भी plane में गया, लेकिन वो extended complex plane में गया, उसे c union infinity बोल देते हैं बस काम की चीज यही थी, और अब, आप भी खाओ Thank you for watching